हलो फ्रेंज मैं आपको बहुत आसान तरीके से पाइपीन बनाना बताऊंगी देखिए यह हमारा 10 इंच का बिलाउज है लंबाई हमारा 14 इंच है देखिए 14 इंच का लंबाई हमारा है और यहां से 5 इंच लेंगे चोड़ा और 6 इंच पे बाजू का निकालेंगे डेड़ इंच पे गोलाई देदेंगे ऐसे और देखिए धाई इंच पे हमारा गला रहेगा 10 इंच हमारा लंबाई रहेगा गले का और ऐसे हम मार्क लगा देंगे ऐसे गुलाई का सेफ देंगे देखिए आप मैं इसे कट कर रहे हूँ इसी तरह हम कपड़े पर रख करके भी कट कर लेंगे यह हमारा अस्तर का कपड़ा है मैं आपको इसी पर बता रहे हूँ चाहें आप कितना भी चौड़ा साइच हो 32, 30, 20 हो गले और बाजू का यही सेफ होता है देखिए हमारा ब्लाउंज पीच पे बहुत चौड़ा बॉर्डर है यहां पे हम 10 इंज का चौड़ाई ले रहे हैं और इसे अच्छे से सेट करते हुए आस्तर को ऐसे रख करके दोनों को जोइंट एक साइड में होना चाहिए देखिए मैं रख रहे हूँ अरे इसे कट कर लेना है दोनों कटिंग आपको बता रहे हूँ कभी ऐसे कपड़ा चपत करके ऐसे ही कट किया जाता है ब्लाउंज का इसलिए मैं आपको बता रहे हूँ देखें यहां से 1.5 इंच का चोड़ाई रहेगा हमारा गले का और यहां पे 9 इंच रखेंगे क्योंकि हमारा चोड़ा बॉर्डर है इसलिए हमें इतना ही गला रखना है फिर ऐसे सेफ देते हुए इसे कट कर लेंगे गला एकदम हमारा गोल राउंड में है इसी पे मैं आपको पाइपीन बना कर बताऊंगी देखें आप सीधा उल्टा दोनों को देख करके ही कपड़े और अस्तर को सेट करना है ऐसे सीधा अंदर होना चाहिए क्योंकि हमें यह फिर सील कर पलटना है कॉर्नर पे नीचे हम चिलाई लगा देंगे ऐसे और फिर हमें ऐसे ओपन करके खुला करके ऐसे देखें हमें एक चाप चिलाई भी लगा देना है अस्तर पे अब फिर हमें ऐसे मिलाते हुए हमें टेकिन दो लगाने हैं पांच चिंच की लंबाई पे देखिए दोनों कॉर्नर पे हमें डबल सिलाई कर लेना है क्योंकि हमारा ये धागा निकले ना हलो फ्रेंज अच्छा लगे तो चैनल को सस्क्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा घंटी को भी दबा दीजिएगा कोई भी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके देखिए ऐसे सेफ आएगा मैं आपको पाइपीन के लिए कपड़े कट करके बता रही हूँ कभी भी कोई पाइपीन बनाना हो तो कपड़ा ऐसे उरेब कट करना चाहिए कभी सीधी नहीं देखिए ऐसे हैं मुरे पट्टी कट करते हैं ज्यादा लंबा पट्टी नहीं कट करें क्योंकि 9 इंच का ही हमारा गला है और 2 इंच चोड़ी हमें ऐसे पट्टी कट करना है देखिए ऐसे ही हम उरे पट्टी तीर्षे कट करते हैं और दोनों को कैसे जोड़ते हैं एक ऐसे सीधा और एक ऐसे दोनों को ऐसे तीर्षे करके सिलाई कर देंगे इस पे अब हमारा दोनों एक में जुड़ गया और ब्लाउज पे हम देखिए हम कैसे इसे सिलाई करेंगे जो एस्ट्रा है कॉनर है उसको कट कर देंगे और दोनों को एक साथ ऐसे जोइंट करके डबल कपड़े करके ऐसे हम ऐसे कॉनर पे सिलाई करेंगे देखिए ऐसे ही पाइपीन हम बनाते हैं ऐसे पूरे में सिलाई कर लेना है देखिए ऐसे हम डबल कपड़े को पूरे सिल ली हूँ और ये छोटा छोटा कट से लगा रही हूँ देखिए हमारे सिलाई नहीं कटनी चाहिए क्योंकि हम ऐसे पाइपीन हमारा अच्छा बनता है और इसे अंदर के सिलाई उसी में लेते हुए ध्यान दिजेगा शिलाई इस पाइपीन में लेते हुए हम अंदर के तरफ कपड़े को मोड़ कर ऐसे पकड़ कर यहाँ पे हम चिलाई लगाएंगे इसी तरह पाइपीन के पास ही हमारा बारीकी से सिलाई चलनी चाहिए नव पाइपीन पचड़े और नव ही ज़्यादा दूरी होनी चाहिए जहां हम पाइपीन बना रहे हैं उसी के पास में ही सिलाई को चलना चाहिए तब ही हमारा पाइपीन अच्छा दिखेगा जहां गोल राउंड है वहां आराम से ऐसे पाइपीन बनाते चले जाना है हम आपको पूरी इसे बारिकी से बना कर बता रहे हूँ आप आराम से ऐसे बना सकते हैं पास पास में सिलाई लगाना है जो पाइपीन है कोई भी बनार्शी साड़ी सिंपल साड़ी पर ऐसे हम बिना डिजाइन के अच्छे से पाइपीन देते हुए हम अच्छे से बना लेंगे कोई भी बिलाउंच को और हम बहुत चारे डिजाइन वाले बिलाउंच इलकर के डाले हूँ सकुंतला देवी स्टेचिंग 2021 चैनल है हमारा आपको यदि सीलना हो तो आप उस पर सर्च मार करके आप देख सकती हैं मेरे चैनल पर यह हम पाइपीन आपको बता रहे हैं सिंपल से बिलाउंच में देखिए कितना अच्छा बन गया दोनों कोनर पर थोड़ा ज्यादा रखी हूँ क्योंकि आगे के पार्ट जोएंट करके हम इसको जोड लेंगे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद